Hello Students, आज हम नया चैप्टर शुरू करेंगे। चैप्टर का नाम है Forces in Space. स्पेस मतलब क्या है? थ्री डायमेंशनल, थ्री डी, ठीक है। ओके, इस पे हम डिस्कस करने से पहले कुछ बातें मैं क्लियर करना चाहूँगा यहाँ पे कि अब तक हमने जितने भी चैप्टर्स देखे हमने, उसमें ये जो हमारा फोर्स है, ये फोर्स किस पे एक्ट हो रहा था? प्लेन पर एक्ट हो रहा था। प्लेन का मतलब क्या है? Two dimensional surface, two dimensional body, two dimensional surface, plane, ठीक है। इसका मतलब कैसा हो गया कि एक मेरा प्लेन है और मेरे जितने भी फोर्स है वो इसी प्लेन पर एक्ट हो रहा है, ठीक है। इसलिए तुम्हें अगर याद होगा हमने डिस्कस किया था कि ये चैप्टर को छोड़ के बाकी जितने भी चैप्टर्स है वहाँ पे जो हमारा फोर्स सिस्टम होगा वो क्या होता है? हमेशा कोप्लेनर फोर्स सिस्टम होता है। क्या होता है? कोप्लेनर फोर्स सिस्टम। इसका मतलब क्या कि सारे फोर्स एक ही प्लेन पर, एक ही प्लेन पर एक्ट हो रहा है। लेकिन जब हम लोग एक्चुअल लाइफ में जब देखते हैं, ठीक है, तो जितने भी हमारे एप्लीकेशंस हैं, आ, कुछ भी ले लो तुम, कुछ भी अगर देखो तो मेजॉरिटी या फिर मैक्सिमम टाइम हम देखेंगे कि हमारा जो फोर्स है ना वो एक प्लेन पे नहीं होता, एक प्लेन पे लाई नहीं करता। वो हमेशा कहाँ पे लाई करेगा? थ्री डायमेंशनल स्पेस पे लाई करेगा। हमेशा क्या करेगा? Three dimensional lie. Let's say ये एक्स हो गया, ये वाई हो गया और ये जेड। तो हमेशा कहाँ पे एक्ट करता है वो? थ्री डायमेंशनल स्पेस पे एक्ट होता है हमेशा, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि मैक्सिमम टाइम जो भी हमारा प्रैक्टिकल चीज़ें हैं, इस जो हम लोग ऑब्जर्व करते हैं हमारे आसपास, मैक्सिमम टाइम हम देखेंगे कि हमारा जो फोर्स है ना वो एक ही प्लेन पे एक्ट नहीं होता। वो क्या होता है? वो अलग-अलग प्लेन पे एक्ट होता है या फिर वो थ्री डायमेंशनल स्पेस में एक्ट होता है, ठीक है। इसका मतलब क्या हो गया कि लेट्स से अगर मैं यहाँ पे ये डायग्राम बना के दिखाऊं, ये, ठीक है, और मान के चलो कि ये मेरा एक्सिस है, ये हो गया लेट्स से वाई, ये एक्स और ये जेड, ठीक है। तो मेरा जो फोर्स है ना वो क्या होगा, कहाँ पे कैसे एक्ट होगा? अब कुछ इस तरीके से एक्ट होगा, यहाँ से यहाँ पे जा रहा है, ठीक है। ये मेरा लेट्स से फोर्स एफ वन हो गया। दूसरा फोर्स ऐसा हो सकता है कि यहाँ से ऐसा जा रहा है, पॉसिबल है। मैक्सिमम टाइम ऐसे ही होता है कि कोई भी फोर्स जो है ना वो प्रैक्टिकल अगर हम देखें तो कोई भी फोर्स ना एक प्लेन पे नहीं होता। मोस्ट ऑफ द टाइम क्या होता है वो अलग-अलग प्लेन पे होता है। तो यहाँ पे शुरू हुआ इस प्लेन पे, खत्म हो गया इस प्लेन पे, शुरू हुआ इस प्लेन पे, खत्म हुआ इस प्लेन पे, ठीक है। कुछ कुछ ऐसे रहेगा, ये एक फोर्स नीचे की तरफ जा रहा है, लेट से ये F2 शुरू यहाँ पे हो रहा है, खत्म इस प्लेन पे हो रहा है, ठीक है। तो ये जो है यहाँ पे ये सब क्या है, ये सब प्लेन्स है, ये सब प्लेन्स है, ये एक प्लेन, ये दूसरा और ये तीसरा, राइट। तो प्रैक्टिकल में क्या होता है कि आ, हमारा जो फोर्स है वो एक प्लेन पे नहीं होता, वो अलग-अलग प्लेन पे लाई होता है, ठीक है। तो ये जो चैप्टर है वो किसको डेडिकेट किया गया है कि जब मेरा फोर्स एक प्लेन पे नहीं होगा, लाई नहीं करेगा, वो क्या करेगा, एक फोर्स जो है ना वो अलग-अलग प्लेन पे लाई करेगा। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम देख रहे हैं ना कि फोर्स यहाँ पे ये F1 शुरू इस प्लेन पे हुआ, खत्म इस प्लेन पे हुआ, ये F2 शुरू यहाँ पे हुआ, ये खत्म यहाँ पे हुआ। लेट्स से ये F3, F3 शुरू यहाँ पे हुआ, इस प्लेन पे, खत्म इस प्लेन पे हुआ, ठीक है। तो तीनों जो फोर्स है वो एक प्लेन पे लाई नहीं कर रहा है। तो प्रैक्टिकली क्या होता है कि हमारा जो फोर्स है वो क्या होता है, वो एक प्लेन पे नहीं होता, वो वो अलग-अलग प्लेन पे होता है। तो ये क्या होता है ना, हो जाता है उसका फोर्स सिस्टम क्या बनता है उसका, नॉन कोप्लेनर फोर्स सिस्टम बनता है। क्या बनता है उसका, नॉन कोप्लेनर फोर्स सिस्टम बनता है, ठीक है। तो ये सब्जेक्ट में हम डील क्या करेंगे, नॉन कोप्लेनर फोर्स सिस्टम के साथ डील करेंगे, ठीक है। नॉन कोप्लेनर फोर्स सिस्टम के साथ डील करेंगे, मतलब फोर्स जो है मेरा वो अलग-अलग प्लेन पर है। अब इसमें ना देखो, आ, ये कोई हटके कुछ चैप्टर नहीं है, ये इस चैप्टर में ना हम लोग कुछ ऐसा कुछ कंसेप्ट सीखने नहीं वाले हम लोग। इसमें ना जो मेन हमको सीखना है वो क्या है कि हम फोर्स को how to represent a force in vector form, ठीक है। हम लोगों ने अभी तक जितने भी चैप्टर्स किए हैं ना, वहां पे हम लोगों ने फोर्स को वेक्टर फॉर्म में एक्सप्रेस नहीं किया, वेक्टर फॉर्म में कभी एक्सप्रेस नहीं किया, ठीक है। तो मेन इस चैप्टर में जो हार्ट है इस मेन का वो क्या है कि how to express a force in vector form, ठीक है। अगर ये मालूम पड़ गया वेक्टर फॉर्म में तो हम कोई भी सम या फिर फोर्स किधर भी लाई करे, फोर्स अगर आ, एक ही प्लेन पर हो, फोर्स अगर अलग-अलग प्लेन पे हो, उससे मुझे कुछ फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। अगर मुझे ये आज आता है कि भाई ये फोर्स जो है ना हम उसको कैसे वेक्टर फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं, अगर ये मुझे आ गया तो मेरा फिर लाइफ इजी है, ठीक है। तो इस चैप्टर में हमें एक ही चीज सीखना है कि how to represent a force in vector form, ठीक है। तो उसको समझने के लिए मैं यहाँ पे दो केसेस लूंगा, ये मेरा केस वन है, ठीक है। अब तक हमने जितने भी सम्स देखे हैं यहाँ पे हमें क्या नजर आता था कि भाई एक फोर्स है जो मेरा टू डायमेंशनल प्लेन पर एक्ट हो रहा है, टू डायमेंशनल। अब मुझे मालूम कैसे पड़ा कि भाई ये टू डायमेंशनल है, क्योंकि मुझे यहाँ पे साफ साफ नजर आ रहा है कि भाई यहाँ पे जो एक्सिस है वो एक्स एक्सिस है, दूसरा वाई एक्सिस है, जेड एक्सिस नहीं है, ठीक है, राइट, जेड एक्सिस यहाँ पे नहीं है। तो मुझे साफ साफ यहाँ पे लग रहा है कि एक्स है, वाई है, राइट, ओके। तो यहाँ पे ये जो मेरा फोर्स एक्ट हो रहा है ना, F one is equal to ten newton, इधर एक और फोर्स एक्ट हो रहा है F two is equal to twenty newton. तो ये फोर्स एफ वन कहाँ पे लाई हो रहा है, it is lying in X Y plane. ये जो प्लेन दिख रहा है मेरा, इसको हम क्या कहते हैं, एक्स वाई प्लेन। ये जो प्लेन है ना, अगर ऐसा देखो तो ये जो एरिया है इसे हम क्या कहते हैं, X Y plane, X Y plane. अच्छा, अब ये जो एरिया है यहाँ पे दिख रहा है, ये एरिया, ये एरिया, ये इस एरिया को हम क्या कहते हैं, एक्स वाई प्लेन। ये जो नीचे एरिया है उसे हम क्या कहते हैं, एक्स वाई प्लेन। ये जो नीचे जो एरिया दिख रहा है थर्ड क्वाड्रेंट, ये तो मेरा फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये second quadrant, third quadrant, fourth quadrant, इसे भी क्या कहते हैं हम लोग, एक्स वाई प्लेन। दिख रहा है यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे वाई है। हाँ, ये पॉजिटिव एक्स। अच्छा, यहाँ पे अभी एक चीज मुझे ध्यान देना कि यहाँ पे अगर मैं इस प्लेन की बात करूँ तो यहाँ पे मेरा वाई और एक्स दोनों पॉजिटिव है। यहाँ पे अगर बात करूँ तो मेरा एक्स नेगेटिव है, वाई पॉजिटिव है। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो दोनों, दोनों एक्स एंड वाई दोनों नेगेटिव है। यहाँ पे अगर बात करूँ तो क्या होगा इस प्लेन पे, तो इस प्लेन में मेरा एक्स पॉजिटिव है और वाई नेगेटिव है, ठीक है। तो ये, ये, ये सेकेंडरी बात है, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है फिलहाल यहाँ पे। यहाँ पे मैं सिर्फ इतना तुमको समझा रहा हूँ कि ये जो फोर्स एक्ट हो रहा है वो क्या है, वो एक्स वाई प्लेन पर है। मतलब प्लेन मतलब क्या हो गया, टू डायमेंशनल हो गया ना। तो डायमेंशन किधर है इसका, टू डायमेंशन कैसे मालूम पड़ा कि टू डायमेंशनल है, यहाँ पे एक्स है और यहाँ पे वाई है, इसलिए, ठीक है। अब आ जाओ पॉइंट पे। हमें ये मालूम था कि अगर कोई भी फोर्स है और अगर वो इंक्लाइंड है तो हम क्या करते हैं, इसको दो कंपोनेंट्स में स्प्लिट करते हैं, ठीक है। अब ध्यान से सुनना मैं क्या बोल रहा हूं। F1 is making angle with x axis by 30 degree. F1 is making angle of 30 degree with x axis. तो जो F1 का x component है वो क्या होगा, F1 का जो x component है वो क्या होगा, यहां पे लिख रहा हूं मैं, F1 का जो एक्स कंपोनेंट है कैसे लिखते हैं हम लोग, 10 कॉस 30 ऐसे लिखते हैं ना। हमने पहले, अ, याद है, अगर हमने पहले डिसाइड किया था कि, अ, जो भी, एक सेकेंड, हमने डिसाइड क्या किया था कि फोर्स जिस एक्सिस के साथ एंगल बनाएगा उस एक्सिस का जो कंपोनेंट होगा वो कॉस होगा। क्या होगा? कॉस। तो 10 कॉस 30 कितना होता है? 8.66 न्यूटन। सो F1 का एक्स कंपोनेंट कितना है? 10 कॉस 30। कॉस क्यों लिया? क्योंकि this F1 is making angle with x axis by 30 degree, ठीक है। अच्छा, यही सेम फिलोसफी अब मैं इधर फॉलो करूंगा कि now my F1 is making angle of 60 degree with Y axis, Y axis. तो F1 का वाई कंपोनेंट क्या होना चाहिए? तो F1 का वाई कंपोनेंट क्या होना चाहिए? जो हमारा फिलोसफी था, क्या था फिलोसफी? कि अगर मेरा फोर्स जिस एक्सिस के साथ एंगल बनाएगा उस एक्सिस को पैरेलल कंपोनेंट जो रहेगा वो क्या होगा? कॉस। तो मैं यहां पे ऐसे लिख दूं यहां पे कि यहां पे ये होगा 10 कॉस 60, कितना होगा यहां पे? 10 कॉस 60, तो वैल्यू कितना आएगा? 5, ठीक है, वैल्यू कितना आएगा? 5 आएगा, राइट। तो मैंने यहाँ पे क्या किया कि ये, अ, F1 x के साथ कितना एंगल बना रहा है? 30, तो उसका कंपोनेंट क्या आ गया? F1x का component is 10 cos 30। Same force angle बना रहा है किसके साथ? Y के साथ, कितना? 30 हो जाएगा, राइट, अगर सिक्स, 60 हो जाएगा। अगर ये 30 है तो ये कितना होगा? 60 होगा। तो ये y कंपोनेंट, कंपोनेंट इस फोर्स का F1 का क्या बनेगा? 10 कॉस 60, ठीक है, 10 कॉस 60। या फिर हम लोगों ने ये भी देखा था कि ये कैसे लिखते थे उसको, दैट इज 10 साइन 30। हम अगर 10 साइन 30 भी लिखते हैं ना तो भी मुझे कितना मिलेगा? 5 न्यूटन ही मिलेगा। 10 साइन 30 लिखेंगे तो भी कितना मिलेगा? 5 मिलेगा, ठीक है। लेकिन हम लोग ना, हम लोग ये साइन पे नहीं जाएंगे, हम लोग क्या करेंगे ना, इस पे जरा फोकस करते हैं, कॉस कॉस, ठीक है, राइट। अच्छा, अब क्या करना है, मुझे इस फोर्स को वेक्टर फॉर्म में लिखना है, वेक्टर फॉर्म में लिखना है। तो मैं कैसे लिखूंगा उसको, इस फोर्स को मैं लिख रहा हूं F1 bar is equal to, ठीक है, F1 bar is equal to मुझे इस कंपोनेंट का, ये सॉरी, इस फोर्स का एक्स कंपोनेंट मालूम है, इस फोर्स का एक्स कंपोनेंट मालूम है, कितना एक्स, एक्स कंपोनेंट कितना है, 8.66। तो मैं आगे लिखूंगा आई, ठीक है। अब ये बाद में बोलता हूं क्या चीज है। मुझे इस फोर्स का वाई कंपोनेंट मालूम है, कितना है ये, प्लस है ना, कुछ यहां पे लिखा नहीं तो मतलब प्लस, इधर भी क्या है प्लस, ठीक है। तो कितना है प्लस फाइव जे, ठीक है। इस फोर्स का मेरे पास कोई z कंपोनेंट नहीं है। क्यों नहीं है z कंपोनेंट? क्योंकि ये जो फोर्स है वो किस प्लेन पे लाई कर रहा है, it is lying on X Y plane, तो उसका जो z कंपोनेंट है वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इसका z कंपोनेंट क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो मैं यहां पे लिखूंगा जीरो z, ठीक है, जीरो z। अब ये क्या है, ये वाला चीज क्या है, this is my F one X, ये क्या है, this is my F one Y, ये जीरो क्या है, this is my F one Z, ठीक है। और ये आई क्या बोलता है, आई का मतलब समझ जाओ कि along, along X axis, J मतलब अलोंग वाई एक्सिस, जेड मतलब along, sorry I am very sorry, ये पे जेड नहीं, यहाँ पे के आएगा, वेरी सॉरी, के आई जे के, तो के मतलब अलोंग जेड एक्सिस, ठीक है, राइट। तो हमने यहाँ पे देखो, अब तक हम लोगों ने ज्यादा ध्यान दिया नहीं था, हम लोगों ने जितने भी, अ, चैप्टर्स कर रहे थे ना, वहां पे हम लोगों ने क्या किया, सिर्फ, अ, मैग्नीट्यूड पे ध्यान दिए थे हम लोगों ने, डायरेक्शन पे ध्यान दिए नहीं थे, ठीक है। ये हो गया magnitude and this I will talk about the direction, ठीक है। तो ये हो गया मेरा क्या, वेक्टर फॉर्म। क्या हो गया ये, वेक्टर फॉर्म में हमने इसको एक्सप्रेस किया, किसको, फोर्स वन को वेक्टर फॉर्म में एक्सप्रेस किया। अच्छा, अब ये फोर्स टू, मुझे इस फोर्स टू को भी क्या करना है, वेक्टर फॉर्म में एक्सप्रेस करना है फोर्स टू को। अब ये फोर्स टू जो है मेरा, इसका एक्स कंपोनेंट क्या होगा, फोर्स टू का एक्स कंपोनेंट, या फिर मैं ऐसे बोलूं ये फोर्स एफ टू जो है इसका F two X is equal to twenty और मेरा एफ टू वाई कंपोनेंट जो रहेगा उसका जीरो, ठीक है, क्या रहेगा? जीरो, राइट। तो ये क्या हो गया मेरा एफ टू, एफ टू का x component is equal to 20 newton और एफ टू का वाई कंपोनेंट क्या होगा? जीरो होगा। यहाँ पे क्या होगा? जीरो होगा यहाँ पे, ठीक है, कुछ क्योंकि ये कैसा है, this is along X axis, ठीक है। अब देखो यहाँ पे कि this force is acting towards negative X axis, towards negative X, इसलिए यहाँ पे क्या आ रहा है? माइनस ट्वेंटी, ठीक है, माइनस ट्वेंटी आ रहा है, राइट। जैसे फॉर एग्जांपल हम लोगों ने यहाँ पे देखा होगा कि, अ, F one X, F one X ये जो फोर्स है कंपोनेंट है, this will move in this direction, इसलिए positive. F one Y will move in this direction, इसलिए पॉजिटिव, पॉजिटिव वाई, ठीक है। तो अभी अगर मैं एफ टू को क्या करूं, वेक्टर फॉर्म में लिखूं, एफ टू हैविंग मैग्नीट्यूड कितना, 20 न्यूटन, उसको अगर मैं वेक्टर फॉर्म में लिखूं तो कैसे लिखूंगा मैं उसको, ये F two bar is equal to minus twenty I, I मतलब एक्स एक्सिस, ठीक है, प्लस जीरो जे, जे मतलब वाई एक्सिस, क्योंकि उसका वाई एक्सिस में कोई कंपोनेंट है नहीं, इसलिए जीरो प्लस जीरो के, के मतलब जेड एक्सिस, ठीक है। तो ये जो मेरा फोर्स है this is lying on X axis, lying on X axis, ठीक है, ओके। तो इसलिए इसका जो एक्स वाला कंपोनेंट है, सॉरी वाई वाला कंपोनेंट है और ये जेड वाला कंपोनेंट है वो जीरो हो जाएगा, ठीक है। मैं एक बार फिर से रिवाइज कर दे रहा हूं उस चीज को, इस पे ध्यान देना। मेरा F1 जो है, ये अब एक रूल देखो यहाँ पे, इसको हो सके तो नोट डाउन कर लो कि मेरा F1 जो है it is lying on plane X Y, इसलिए इसका जेड कंपोनेंट जीरो हो जाएगा। कहां पे लाई कर रहा है, this is lying on X Y plane, इसलिए इसका जेड पे, ठीक है। कोई भी फोर्स अगर प्लेन पे एक्ट हो रहा है, ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल अगर कोई फोर्स, यहाँ इस केस में क्या हो रहा है, एक्स वाई प्लेन पे, इसलिए जेड जीरो हो गया। जैसे कोई अगर फोर्स है जो मान के चलो कि, अ, वाई जेड प्लेन पर है वो, तो क्या हो जाएगा इसका, इसका एक्स जीरो हो जाएगा, एक्स कंपोनेंट जीरो हो जाएगा। लेट्स से कोई अगर जेड एक्स प्लेन पर है तो उसका वाई कंपोनेंट जीरो हो जाएगा, राइट। तो इन शॉर्ट कोई भी अगर फोर्स प्लेन पर एक्ट हो रहा है, प्लेन पे, और प्लेन मतलब क्या, टू डी, प्लेन मतलब क्या, टू डी, तो उसका जो थर्ड कंपोनेंट है वो जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब इस पे ध्यान दो, यहां पे जो मेरा एफ टू फोर्स है it is lying on the axis, It is lying on the axis, वो किसी प्लेन पे एक्ट नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे जो मेरा F2 होगा, ठीक है, it is lying on the axis. तो कौन से एक्सिस पे लाई कर रहा है? अलोंग एक्स एक्सिस। तो इस केस में क्या होगा, मेरा जो y कंपोनेंट है, z कंपोनेंट है, वो जीरो हो जाएगा। ठीक है, क्या होएगा? जीरो। देखो फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखो, मेरा जो F1 force it was lying in X Y plane, तो यहाँ पे x कंपोनेंट है, y कंपोनेंट है, तो i मतलब x, j मतलब y और k मतलब z। तो z कंपोनेंट क्या हो जाएगा? जीरो हो गया। नाउ सिमिलरली यहाँ पे जो मेरा F2 है वो x एक्सिस पे लाई हो रहा है, इसलिए इसका जो y कंपोनेंट जीरो हो गया, x component sorry zero, z, z component, ठीक है, प्लीज अगर मैं कुछ उल्टा पुल्टा बोल दूं समझ जाओ सीक्वेंस क्या है। This is x Y Z, I stands for x, J stands for Y and K stands for Z, X Y Z I J K, ठीक है। तो ये रूल थोड़ा सा ध्यान में रखना है। ओके, तो मतलब अभी तक हमने जो भी जितने भी फोर्स पढ़े हैं, ठीक है, जितने भी हमने फोर्स अभी तक किया है, हम लोग हर एक फोर्स को, मुझे अगर इसका, अ, एंगल वैंगल मालूम है तो मैं उसको वेक्टर फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकता हूं। मैं क्या कर सकता हूं, उसको वेक्टर फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकता हूं, ठीक है। अब ये वाला इसमें आ जाओ, ये जो फोर्स एक्ट हो रहा है ना F one, F one is lying in three dimensional space, two D में नहीं, किसी प्लेन पे एक्ट नहीं हो रहा है एफ वन। कैसे मालूम पड़ा मुझे? क्योंकि यहाँ पे देखो ये एक्स एफ वन जो मेरा फोर्स है, it is making angle of 45 with Y axis, it is making angle of 60 with Z axis and it is making angle of 60 again with X axis. अच्छा, एक बात याद करना, इस चैप्टर में जरूरी नहीं कि हमेशा ये जो रहेगा ये वाला एक्सिस ये हमेशा एक्स हो, जरूरी नहीं है। ये वाई भी हो सकता है, ये जेड भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, जरूरी नहीं कि ये हो हमेशा, ठीक है, राइट। तो यहाँ पे क्या है, इसलिए हमेशा ना एक्सिस चेक करना कि भाई ये मेरा पॉजिटिव वाई तो ये मेरा नेगेटिव वाई, ये मेरा पॉजिटिव जेड तो ये मेरा नेगेटिव जेड, ये मेरा पॉजिटिव एक्स तो ये मेरा नेगेटिव एक्स, ठीक है। तो ये एक्सिस ध्यान से देख लेना। तो ये, ये जो मेरा फोर्स है F one, in this case it is lying in space. जब हम बोलते हैं ना कि लाइंग इन स्पेस, तो मालूम हो जाना चाहिए कि इसका it is lying in a three D plane, sorry three D object बोल सकते हो। इट्स ऑब्जेक्ट भी नहीं बोलना चाहिए actually, it is lying in space ही होना चाहिए, वो थ्री डायमेंशन ही होगा, ठीक है। Okay, now the thing is कि मुझे इस फोर्स को एफ वन, जिसका मुझे एंगल मालूम है 45, 60, 50, जो मुझे एंगल मालूम है, मुझे अभी इस फोर्स को क्या करना है, एक्सप्रेस करना है एफ वन को इन वेक्टर फॉर्म।
किसमें एक्सप्रेस करना है मुझे इसको? इन वेक्टर फॉर्म में मुझे इसको एक्सप्रेस करना है, ठीक है, राइट। तो शुरू करें एक्सप्रेस करना उसको। तो अभी देखो यहाँ पे, तो मेरा F1, तो F1x, तो ये फोर्स का x कंपोनेंट, देखो यहाँ पे हम लोगों ने क्या किया था, यहाँ पे जो मेरा फोर्स एक्ट हो रहा था वो क्या था, x y, x y plane पे था, तो इसलिए हम लोग को एफ एक्स मिला, एफ वाई मिला। अब ये कहाँ पर है, स्पेस पे है, मतलब मुझे यहाँ पे एफ एक्स मिलेगा, एफ वाई मिलेगा, एफ जेड भी मिलेगा, ठीक है। So let's say my F one X, ये है ना एक्स, ये एक्स है, राइट, ये एक्स एक्सिस है, पॉजिटिव एक्स एक्सिस है। ये फोर्स पॉजिटिव एक्स एक्सिस के साथ कितना एंगल बनाया, 60। तो मेरा ये कंपोनेंट क्या बनेगा, ये component, this component is my F X, F you can say F one X, F one X, ये कंपोनेंट क्या बनेगा यहाँ पे, 5 कॉस 60, क्या बनेगा, 5 cos 60 and this is is equal to 2.5 kilo newton, ठीक है। अब ये जो एंगल बना रहा है वो किसके साथ बना रहा है, विद पॉजिटिव एक्स के साथ बना रहा है, तो इसलिए हमारा ये वैल्यू पॉजिटिव है, पॉजिटिव। नेक्स्ट इज वाई, ये है वाई, तो मेरा जो नेक्स्ट कंपोनेंट आएगा ना एफ वन वाई, तो F one Y is equal to, ये जो फोर्स है एफ वन वाई के साथ कितना एंगल बना रहा है, 45, ठीक है। तो हम क्या कैसे निकालेंगे ये कंपोनेंट को, 5 कॉस 45 कॉस, ठीक है। तो हम लोग एक ही रूल मान के चल रहे हैं कि भाई जिस फोर्स का एंगल दिया है जिस एक्सिस के साथ, तो उस एक्सिस के अलोंग जो हमारा कंपोनेंट रहेगा वो हमेशा कॉस आएगा, ठीक है। तो अभी जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे मुझे एफ वन है, तो यहाँ पे इसका एंगल कितना दिया, 60 विथ एक्स एक्सिस, ठीक है। तो मेरा एक्स कंपोनेंट क्या बन जाएगा, 5 कॉस 60, 5 कॉस 60। अब यहाँ पे मुझे, अ, वाई के साथ कितना एंगल दिया है, 45, तो क्या बन जाएगा, 5 कॉस 40, 45 बन जाएगा, ठीक है। कितना आएगा ये, 5 cos 45 will be 3.5 kilo newton. Similarly Z, तो एफ वन जेड कितना एंगल बना रहा है, 60, तो क्या रहेगा ये, 5 cos 60 is equal to again plus 2.5 kilo newton, plus क्यों, because this is making angle with positive z, positive z, ठीक है। तो मुझे इस फोर्स का x component, y component, z component मिल गया। अब ये तीनों कंपोनेंट को मिला के मैं क्या डिफाइन करने जाऊंगा, F1 को एक्सप्रेस किसमें करूँगा? वेक्टर में एक्सप्रेस करूँगा। किसमें एक्सप्रेस करूँगा? वेक्टर में। कैसा होगा ये? सो 2.5 क्या है ये? I. So this value 2.5 is my F1x, x component, ठीक है, plus 3.5 j plus 2.5 k, ठीक है। So this value is my x component, this value is my y component, this value is my z component, ठीक है। प्लस 2.5, प्लस 2.5 क्यों? क्योंकि ये जो फोर्स है वो पॉजिटिव एक्स एक्सिस के साथ एंगल बना रहा है। ये भी पॉजिटिव आया, क्यों? क्योंकि ये जो फोर्स है वो पॉजिटिव वाई एक्सिस के साथ एंगल बनाया 45। ये पॉजिटिव है क्यों? क्योंकि ये किसके साथ एंगल बनाया, किसके साथ एंगल बनाया इसने? Z के साथ with positive X axis, Z axis, ठीक है। तो इसलिए ये हो गया मेरा F1 को। This is the, this is how we will express, uh, you can say a force acting in a space in vector form, in vector form. अच्छा, इसको भी थोड़ा सा डील कर लेते हैं। ये अब यहाँ पे देखो, ये और ये सेम है यहाँ पे, यहाँ पे जो हमने किया था, ठीक है। यहाँ पे कितना आ रहा है? 2 किलो न्यूटन। तो मेरा, मुझे ये F2 को मैं कैसे एक्सप्रेस करूँगा बताओ? F2 को वेक्टर फॉर्म में कैसे एक्सप्रेस करूँ? Now this is acting along y, negative y। कैसे एक्ट हो रहा है? It is acting along negative y। तो इसमें क्या होगा फिर, हमारा जो, आ, x कंपोनेंट रहेगा और z कंपोनेंट रहेगा, दोनों क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। तो मैं इसको यहाँ पे कैसे लिखूँगा? Zero I minus two J plus zero K, right. I, I, I stands for X axis. X axis के डायरेक्शन में कोई भी कंपोनेंट नहीं है ना। Along x, where is my x? This is my x. So there is no component along x axis. तो इसलिए क्या हो जाएगा, ये जीरो हो गया। J मतलब क्या? Y axis, ठीक है। तो and this is the y component. तो y component कितना आ रहा है यहाँ पे? माइनस टू। क्यों? क्योंकि this is acting along minus y axis. ये k मतलब क्या? Z axis, and this is, this zero stands for the z component. तो यहाँ पे भी z component जीरो है। तो हम ये F2 को कैसे लिखते हैं? माइनस टू जे।
माइनस टू जे, ठीक है, कैसा है, माइनस टू जे लिखेंगे उसको। ओके राइट, ये सब चीज़ें छोटी छोटी चीज़ें, अगर लेट्स से फॉर एग्जांपल अगर, अ, इसने ऐसा लिखा ना यहाँ पे, लेट्स से F two bar, F two bar अगर ऐसा आ रहा है कि लेट्स से, अ, टू आई, दूसरा एफ टू आएगा टू जे, एफ टू दूसरा एक आ रहा है लेट्स से टू के, अगर ऐसा आ रहा है वेक्टर फॉर्म में, अगर वैसा आ रहा है, इसका मतलब क्या है कि एक्स टू आई मतलब this force is acting along X axis, इसलिए इसका जो, अ, Y component and Z component दोनों जीरो हो गया, इसलिए इसका जे और के कंपोनेंट जीरो है। अब यहाँ पे आ जाओ, यहाँ पे क्या अगर मैं बताऊँ कि टू जे, टू जे मतलब it is acting along Y axis, तो इसका एक्स और जेड कंपोनेंट जीरो, मतलब आई और के जीरो हो जाएगा, आई और के का कोएफिशिएंट जीरो हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखो टू के बोल रहा है, टू के, टू के का मतलब it is acting along Z axis, मतलब उसका एक्स एंड वाई जीरो, मतलब उसका आई और जे का जो कंपोनेंट रहेगा वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है, राइट। तो ये एक्स एंड वाई, सॉरी यहाँ पे तो ये हम आगे जाके और भी ठीक से समझेंगे उसको, ठीक है, इसको नोट डाउन कर देना उसको। तो हमने यहाँ पे देखा कि कैसे, अ, एक मतलब, अ, फोर्स है जिसका मुझे एंगल मालूम है, तो उस फोर्स को मैं वेक्टर फॉर्म में कैसे एक्सप्रेस कर सकता हूँ। तो ये था मेरा two dimensional plane, force act हो रहा था कहाँ पे, टू डायमेंशनल में, और ये कहाँ पे एक्ट हो रहा था, थ्री डायमेंशनल में एक्ट हो रहा था, ठीक है। एक और चीज होता है यहाँ पे कि लेट्स से मेरे पास एक फोर्स है, इसका मुझे मैग्नीट्यूड मालूम है कि भाई ये फाइव किलो न्यूटन का फोर्स मालूम है, और, और इसका ना ही कुछ एंगल दिया, एंगल कुछ भी दिया नहीं है, सिर्फ बोला है कि दिस फोर्स इज एक्टिंग और passing through point A and B, ठीक है। मतलब कैसा है कि this force is acting in a space and it is passing through point A and B. अब स्पेस में है तो ऑब्वियसली ये जो मेरा ए है ना पॉइंट, इसका कितना होना चाहिए कोऑर्डिनेट, अ, तीन होना चाहिए ना coordinate, that is X A Y A and Z A. Similarly B का भी क्या होना चाहिए, तीन कोऑर्डिनेट होना चाहिए, तो ये X B Y B Z B, इस केस में जहाँ पे मुझे फोर्स का मैग्नीट्यूड मालूम है और मुझे ये मालूम है कि this force is passing through two points A and B और मुझे इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट्स मालूम है, तो इस फोर्स को मैं कैसे एक्सप्रेस करूँ in terms of vector form. So therefore F one bar, bar stands for vector, is equal to magnitude of this force into unit vector. Unit vector इसको मैं ऐसे दिखाऊँगा ऑफ दिस फोर्स वन, ठीक है, राइट। तो ये है हमारा फॉर्मेट किसके लिए, वेक्टर फॉर्म में करने के लिए। तो ये जो फर्स्ट पॉइंट है, first point is the magnitude, second जो है it is the unit vector. जब मैं मैग्नीट्यूड को मल्टीप्लाई करूँगा यूनिट वेक्टर के साथ तो मुझे क्या मिलता है, फोर्स वेक्टर मिलेगा, ठीक है, force vector. So this is magnitude and this unit vector defines the direction, defines the direction, ठीक है, राइट, ओके। तो इसमें अभी बस इतना ही है, अ, हम लोग इस पे ना आगे चर्चा करेंगे, ठीक है। तो अभी के लिए इतना काफी है। चलो, थैंक यू।